हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel GS capsule में। आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपकी तैयारी अच्छी चल रही होगी। फ्रेंड्स, आप सभी को पता है हम अपने इस चैनल के माध्यम से UPPSC, UPSSSC और ssc से संबंधित सभी परीक्षा अपडेट्स आपको समय से देते रहते हैं। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे रेगुलर अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्त, सभी आप लोगों को पता ही होगा कि 11 अगस्त 2023 को हमारा supreme court में केस लगा हुआ था, जिसमें ujjwala वाले प्रश्न में double bench का जो ऑर्डर आया था एक सौ नवासी ऑब्लिक दो हज़ार तेईस का जो हमारा एसपीएलए था Allahabad high court में, उसको चैलेंज किया गया है। तो देखिए उस दिन क्या हुआ था, और मैं पूरा आपको कहानी बता देता हूँ क्या हो रहा था। हमने जब उस दिन ट्रैक किया था इसको, तो आपको पता है 55 से 60 नंबर तक जो केस लगे हुए थे उनका नंबर नहीं आया था। कोर्ट में लाइव हियरिंग में शो होने लगा था कि these cases will not be taken up for today, तो ये आज केस नहीं लिए जाएँगे। हमारा 60 नंबर केस था। उस दिन देखिए जब मैंने आपको स्टेटस दिखाया था तो उसमें क्या डेट दिखा रहा था वो मैं आपको दिखा देता हूँ। ठीक है, ये हमने 11 तारीख को ही डाउनलोड किया था जिस दिन केस था, civil cases list on date 22 अगस्त 2023, ऑर्डर था आपका 11 अगस्त 2023 का। ठीक है, लेकिन इसके बाद बहुत सारे आप लोगों के मैसेज मेरे पास आ रहे थे कि सर ऑफिशियल जो डेट वहां पर दिखा रहा है वो बदल दी गई है। तो बिल्कुल ठीक आपकी बात थी, वो डेट बदल दी गई थी, उस डेट को कर दिया गया था बारह नव आपका सितंबर, 12 सितंबर 2023। लेकिन देखिए मैंने उस पर वीडियो इसलिए नहीं बनाया था, पिछली बार अगर आप लोगों को याद हो तो 11 तारीख से 22 डेट हमारी हो गई थी, लेकिन 22 तारीख से अपने आप उसको घटाकर 11 तारीख कर दिया गया था। तो मैं वेट कर रहा था कि शायद इसमें कुछ चेंजेस होंगे नहीं होंगे। तो देखिए मैं आपको एक चीज दिखा देता हूँ, 11 तारीख को जो हमारी हियरिंग हुई थी उसका ऑफिशियल supreme court का ऑर्डर आ गया है। तो देखिए उसमें जो डेट लिखी है आप ये मानकर चलिए वही डेट अब सर्टेन है, उसी डेट को आपकी सुनवाई होगी। अब इसमें कोई परिवर्तन होने के चांसेस नहीं है। तो ये आप 100% मानिए कि अब उसमें जो डेट है वही डेट आपकी होगी। मैं आपको दिखा देता हूं जो लोग आप कह रहे थे। ये देखिए अभी मैंने थोड़ी देर पहले स्टेटस डाउनलोड किया है, इसमें अगर आप देखेंगे लिस्ट ऑन डेट 12 सितंबर 2023, ऑर्डर आपका 11 अगस्त का दिखा रहा है। और यही डेट देखिए पूरा आपका जो ऑफिशियल कोर्ट ऑर्डर आया है उसमें भी यही डेट आपकी लिख कर आई है। तो ऑलमोस्ट एक महीने बाद की आपकी इसमें डेट है। ठीक है, तो मैं आपसे कह रहा था supreme court में देखिए डेट वगैरह इतनी जल्दी नहीं मिलती, यहाँ पर तो हफ्ते हफ्ते बाद की मिल जाती है, वहां पर नहीं मिलेंगी। मैं आपको पूरा ऑफिशियल कोर्ट ऑर्डर दिखा देता हूँ, उससे आपको ज्यादा बेहतर समझ में आएगा। तो ये आप देख सकते हैं कोर्ट नंबर 14 में हमारा आइटम नंबर 60 था, यानी 60 नंबर पर केस लगा हुआ था। ये हमारा केस नंबर है और इसमें क्या है, arising out of impugned final judgment and order dated 19 अप्रैल 2023 को जो एसपीएलए एक सौ नवासी ऑब्लिक दो हज़ार तेईस जो ब्रजनंदन वर्मा वाला केस था, जिसमें जो ऑर्डर आया था passed by the high court of judicature at Allahabad. ये आपका श्रीधर यादव जी एंड अदर्स और स्टेट ऑफ उत्तर प्रदेश के लिए केस है। यहां से हम थोड़ा सा पढ़ते हैं। डेट 11 अगस्त 2023, this petition was called on for hearing today. इस पिटीशन को आज हियरिंग के लिए लगाया गया था। ये आपकी दोनों जज थे, जस्टिस हिमा कोहली जी थी और राजेश बिंदल सर थे। नीचे आप देखेंगे मात्र एक लाइन का सिंपल ऑर्डर आ गया क्योंकि सुनवाई तो इसमें कुछ हुई थी नहीं।
यहाँ पर आप देखेंगे, upon hearing the counsel the court made the following order list on 12 सितंबर 2023। तो आप ये देखिए, मानकर चलिए अब इसमें डेट चेंज ये नहीं होगी, जो ऑफिशियल कोर्ट ऑर्डर में आ गई है। पिछली बार 11 से 22 और 22 से 11 हो गई थी, लेकिन अब 12 सितंबर 2023 को ही आपका केस ये दोबारा लिस्ट होगा और ऑलमोस्ट एक महीने बाद फिर से इसमें अब वेट करना पड़ेगा। लेकिन देखिए, बहुत सारी एक चीज थोड़ी सी पॉजिटिव खबर ये भी आ रही है कि 20 तारीख के आसपास आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने की उम्मीद पूरी पूरी चल रही है और नोटिस आपको कुछ समय बाद ही, कुछ दिन बाद ही मुझे लगता है साइट पर देखने के लिए मिलेगा। तो काम काफी तेजी से आपके नोटिस पर भी प्रारंभ हो रहा है लेखपाल के डीवी पर। जो भी होगा मैं आपको बता दूंगा। फिलहाल इंपॉर्टेंट अपडेट यही है, official court order supreme court का जो आया है उसमें 12 सितंबर 2023 आपको नेक्स्ट हियरिंग की डेट है और यही अब लगभग हमारी 100% डेट आप कंफर्म मानिए। ठीक है, तो ऐसे ही रेगुलर अपडेट्स के लिए आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much.